नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों के स्वागत है आपकी अपनी चैनल सूरज के रिव्यू में फ्रेंड्स देखके आ रहा हूँ भाई साब किल मूवी भाई मतलब गजब यानी मतलब मैंने क्या देख लिया अभी तक मैं मतलब सदमे में हूँ किस तरह का मूवी बना दिया भाई साब यह बहुत ही कजब बहुत ही टाइट सेक्वेंस और मतलब मूवी का सबसे मुझे अच्छी चीजी यह लगी कि बाई जो होती है ना सेट अप करना बीड़ करना कोई टाइम वेस्ट नहीं किया है दस पंदरा मिनिट मुस्कल से लिए ह में और फिर वो जो चालू होता है ना चपाचप चपाचप क्या ही मतलब लिए विलन को भाई इतनी बुरी तरफ से पिटते हुए मैंने इससे पहले किसी मूवी ने में नहीं दिखाय है और आई होप विलन भी कहीं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा होगा इरे इस लेवल पर द प्रेन में आना चोड़ो इस्टेशन तक देखना था कि वह लोग छोड़ देते हैं मतलब किस लेवल पर लिए भाई मरने के बाद नरग में जाके भी बोलेंगे यह क्या था मजा ही आगया मतलब सीट से उठने का मन नहीं कर रहा था मैं सोचा दूसरा भी एक लेलू टिकेट फिर सोचा दूसरा काम है तो निकल आया क्योंकि रिवीव भी तो बनाना था भाई आपके लिए गजा में डैफिनिटली में दुबारा भी मूवी देखने जाओंगा लेक जितने भी काम किया है एडिटर की बात कर लो आप ती मतलब सीनेमेटो ग्राफर की बात कर लो एक छोटा सा ट्रेन का डबा होता है आपको पता है ना कि उसमें तो मतलब सोने के लिए भी बहुत कम जगह रहती है आदमी मतलब करवट ले तो समझ लो नीचे गर जाए तो ऐ यसी जगह पर action sequence यहाँ पर पूरी तरह से produce करना उसको design करना और किस लेवल पर सोचा है डारेक्टर ने यह देखने वाली बात है यहाँ पर हम प्रसंसा करना चाहेंगे लक्स की भी जो एक नया चेहरा हमको दिखाई दे रहा है मूवी में और रागव जो में विलन का रोल यहाँ पर कर रहे हैं दोनों नहीं बहुत बढ़िया काम किया हैं दोनों अपने जगह पर एकदम फिट लग रहे हैं मूवी अगर आपने नहीं देखिए तो देख लेजिए लेकिन बच्चों के साथ प्लीज मत देखना क्योंकि इस लेवल के वाइलेंट सीन मतलब आप 10 सब्सक्राइब करोगे तब यह मतलब बनेगी मतलब जिस लेवल पर यह दिखाया ना वाइलेंस भाई गज्य भी बस थोड़ा यह दियान रखना बच्चों के साथ मत देखो बड़ों के साथ जाओ देखो इंज्वाई करो मेरी तरफ से रेटिंग रहेगा मूवी को 10 में स और भाई इस मूवी का कलेक्शन तो थोड़ा रुक जाओ थोड़ी टाइम बाद में एक वीडियो और लाता हूं कलेक्शन पर थैंकियो सो मच वोड़ी देखने करें मिलता हूं ने नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करके जाना जैहिंद वंदे मातरम